The main phase होता है आपके लाइफ का, जब आपको कुछ करना होता है लेकिन कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप अपना टीनेज का टाइम, अपना सारा टाइम, अपने पीक लाइफ का टाइम, जब कुछ करना होता है, जब स्किल्स को इम्प्रूव करना होता है, जब बहुत ज़्यादा पैसा कमाना होता है, उसके टाइम पे आप कुछ नहीं कर पाओगे। भोले भाले स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट करने का ब्रह्मास्त्र है mtech. सो फ्री में क्यों दे रहा है? ताकि एक मोमेंट ऐसा आएगा लाइफ में, in three to four years आपको लगेगा कि भाई कंपनी छोड़ देता हूँ, नहीं हो रहा, रोटेशनल शिफ्ट की वजह से, कम सैलरी की वजह से, एंड नॉलेज गेन नहीं हो रहा उसकी वजह से, कुछ मल्टीपल रीजंस होंगे, work life balance, work pressure की वजह से, then आप कंपनी छोड़ नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि एक बॉन्ड है। चलो बॉन्ड को तो साइड में रखते हैं क्योंकि वो तो कभी भी आप ब्रेक कर सकते हो, लेकिन आपके मन में खटकता रहेगा कि भाई mtech था, तीन साल तक, दो साल तक किया, अभी दो साल तक किया होता तो बिट्स पिलानी के थ्रू mtech मिलता, ऐसा आपके मन में रहेगा। तो ये जो भी रीज़न है इसकी वजह से आप wipro में जैसे ही मरते फिर से कुछ भी करते करते आप एट the and पहुंचोगे, wipro के साथ रहोगे mtech ख़त्म करने तक। इसकी वजह से ही wipro क्या कर रहा है, mtech आपको फ्री में दे रहा है। वहीं टी सी एस फ्री में नहीं देता यार M C A. T C S का जो एम सी ए की फ़ीस रहती है वो लेता है पर सेम की, आपके सैलरी में से कट नहीं होती, आपको फिर से फिल आउट करनी पड़ती है I think, या सैलरी में से तो कट होती है, वो देखना पड़ेगा प्रॉपरली, मुझे भी याद नहीं है। लेकिन टी सी एस भी एक्सप्लोर और इग्नाइट के साथ एम सी ए ऑफर करता है। वो एक करेक्ट बात है, बी सी ए के बाद एम सी ए ऑफर करना या बी एस सी के बाद एम सी ए ऑफर करना is kind of justified. लेकिन B C A B S C के बाद mtech पता नहीं क्यों फ्री में मिल रहा लगता है wipro वालों को भी बिट्स पिलानी के द्वारा, इसीलिए दे रहे होंगे। ऐसा तो नहीं होगा कुछ फीस पे की होगी wipro वाले ने भी on the behalf of candidates. लेकिन यहाँ पर uh, जो वीडियो था वो था wipro mtech valid है कि नहीं है। अगर डायरेक्टली बताऊँ भाई mtech वैलिड नहीं है तो आप मानोगे नहीं, एंड वो वैलिड है एक्चुअली, ठीक है। कैसे वैलिड है भाई? देखो wipro की जो भी mtech degree मिलती है वो काइंड ऑफ उतनी मैटर नहीं करती जितना फोर इयर्स का एक्सपीरियंस आपको मिलता है। अगर मान लो डिग्री मिल भी गई ना, फिर भी वो डिग्री आप साइड में रखोगे क्योंकि आपके पास फोर टू फाइव ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस होता है। सो इसी को आप बाद में दिखाओगे। आप अभी फ्रेशर हो, वर्किंग प्रोफेशनल नहीं हो, सो आपको पता नहीं है the difference between degree and the work experience. हाँ, डिग्री वैलिड करता है आपके हाइक्स के लिए, दूसरे कंपनीज में ज्वाइन होने के लिए भी कुछ वैलिड करता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जितने बिट्स पिलानी की रेगुलर डिग्री की वैल्यू है उतनी ही इसकी है। नहीं भाई, उतनी तो इसकी नहीं है। एंड जो बिट्स पिलानी के प्लेसमेंट्स मिलते हैं ना, वो प्लेसमेंट्स आपको मिलने वाले हैं, वो भी नहीं मिलेंगे।
आपको ये डिग्री मिलेगी, यूज़ होगी आपके फ्यूचर में, आफ्टर फाइव इयर्स जो भी नेक्स्ट कंपनी को ज्वाइन होते हो वहाँ पर यूज़ होगी, हाइक के लिए हो, आपके प्रमोशन के लिए हो, यूज़ होगी। उसके बाद दोस्तों लाइफ में आपने mtech किया है ऐसा एक टैग लगेगा आपके मैरिज कार्ड पे, then then आपके इंक्रीमेंट के लिए जो नेक्स्ट कंपनी स्विच करते हो and within the company Wipro में भी आपको थोड़ा सा इंक्रीमेंट मिलता है, वहीं five point five L P A वाला आफ्टर फाइव ईयर्स जो मिलने वाला था। सो, ये सारी चीज़ें मैंने wipro के जो mtech के बारे में बता दिया। एंड uh, आप बोलोगे कि भाई क्यों वैलिड नहीं है, उस पर तो डिस्टेंस डिग्री करके मेंशन भी नहीं होता। जी हाँ भाई, wipro में डिस्टेंस डिग्री करके मेंशन नहीं होता, लेकिन आगे के जो भी इंटरव्यूअर होते हैं नेक्स्ट कंपनीज के, भाई उनको तो पता होता है ना। अगर पता भी नहीं होता तो वो पूछेंगे भाई तूने mtech कैसे किया, फिर आपके पास फोर ईयर का एक्सपीरियंस कैसा है, बी सी ए तो ख़त्म होके फोर ईयर्स हुआ, then mtech किया, then बोल रहा है फोर ईयर का एक्सपीरियंस है, भाई क्या चीज़ है, किसको बना रहा है, ऐसे तो पूछेंगे। ऑब्वियस बात है, आगे वाले जो कंपनीज आपके इंटरव्यू लेंगे जब भी in the time of company switching के टाइम पे, समझ रहे हो ना। कुछ ऐसा सीन है यार wipro के mtech के डिग्री के लिए अटक मत जाना। अगर चाहिए तो टी सी एस को ज्वाइन हो जाओ, एक्सप्लोर है तो उसको ज्वाइन हो जाओ, वहाँ से एम सी ए प्रोग्राम को ऑप्ट करो, शस्त्र यूनिवर्सिटी से डीम टू बी यूनिवर्सिटी है वो, वहाँ से आपको एम सी ए मिलेगा। एंड ए बी सी ए के बाद इसका भी कुछ वैल्यू होगा, लेकिन भाई देखो four to five year the main phase होता है आपके लाइफ का, जब आपको कुछ करना होता है लेकिन कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप अपना टीनेज का टाइम, अपना सारा टाइम, अपने पीक लाइफ का टाइम, जब कुछ करना होता है, जब स्किल्स को इम्प्रूव करना होता है, जब बहुत ज़्यादा पैसा कमाना होता है, उसके टाइम पे आप कुछ नहीं कर पाओगे। एंड uh, सोचने से पहले टाइम चला जाएगा। बड़ा भाई बोल के मैं कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, समझ लो। अगर कोई भी दूसरा जॉब नहीं है ना, मास्टर डिग्री का ऑप्शन नहीं है आपके पास जो इंडिपेंडेंटली आप कर सकते हो, then जाके आप ज्वाइन हो जाओ and mtech degree opt करो। Then life में स्ट्रगल स्ट्रगल लिखा है तो करना पड़ेगा एंड it's mandatory. जो mtech को फोर इयर्स एनरोल करके wipro का काम करके mtech लेना, ठीक है, अगर आपको उतने ही शौक है हाई एजुकेशन की, हायर एजुकेशन की। बस इतना बताना था, बता दिया। I hope आप समझोगे मेरी बात, सीखोगे कुछ मेरे वीडियो से, सब्सक्राइब भी करोगे, लाइक भी करोगे एंड शेयर भी करोगे आपके दोस्तों के साथ जो जिसको आप प्यार करते हो। बोलते हो ना ये मेरा दोस्त है जो wipro में जा रहा है, उसको कुछ घंटा पता नहीं है जो आगे क्या होने वाला है। Then please share this video with him और हर। हर को तो शेयर करोगे आप, लेकिन विथ हिम भी शेयर करो यार। लड़के भी लड़के होते हैं तो उनको भी लाइक वैल्यूज़ दो थोड़ा सा। अगर आप देख रहे हो तो सारे लड़के दोस्तों को भी शेयर करना जो wipro को ज्वाइन हो रहा है। चलो मिलेंगे, बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद।